सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके लिए एक और अर्निंग से रिलेटेड thumbnail लेके आ चुका हूं। अगर आप अर्निंग से रिलेटेड वीडियोस बनाते हो या फिर स्पॉन्सरशिप से रिलेटेड वीडियोस बनाते हो तो आपको अर्निंग से रिलेटेड thumbnail की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो इस वीडियो में आपके लिए अर्निंग से रिलेटेड एक और thumbnail लेके आ चुका हूँ। thumbnail अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इस वाले thumbnail का सारा मटेरियल प्लस PLP file आपको इस वीडियो में दूंगा, लेकिन उसके लिए आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना होगा। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्टिंग है, वीडियो को एंड तक वॉच करना। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। सो चलिए आज के इस वीडियो को अपन शुरू करते हैं। सो भाइयों यार, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आपको बता दूं कि इस thumbnail में जो भी मटेरियल मैं यूज करूंगा और इस thumbnail का जो PLP file है वो आपको मेरे Telegram Channel पे मिलेगा। तो Telegram Channel को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाओ और जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ज्वाइन कर लो, क्योंकि जो भी thumbnail मैं क्रिएट करता हूँ उसका सारा मटेरियल आपको मेरे Telegram Channel पर मिलेगा, प्लस thumbnail का PLP file भी आपको मेरे Telegram Channel पर मिलेगा। तो सब्सक्राइब नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाओ और जाके सब्सक्राइब करो। अब बात कर लेते हैं इस वाले thumbnail को आपको कैसे क्रिएट करना है और इस वाले thumbnail का जो PLP file है वो भी आपको दूंगा। तो वीडियो को एंड तक वॉच करना और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अभी से एक लाइक कर लो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। सबसे पहले आपको बता देता हूं कैसे आपको thumbnail को क्रिएट करना है और कैसे आपको PLP file मिलेगा, सारी चीजें आपको यहाँ पे बता देता हूँ। सो अभी यहाँ पे मैं आपके सामने मोबाइल स्क्रीन को ऑन कर लेता हूँ। अब आप लोग यहाँ पे मोबाइल स्क्रीन देख पाओगे। यहाँ पे मैंने अपने Pixellab application को ओपन कर लिया है। सबसे पहले आपको इस thumbnail का PLP file बताता हूं जो मैंने पहले से क्रिएट करके रखा है और वही आपको देने वाला हूं, जिसको आप इजीली कस्टमाइज कर पाओगे और अपने thumbnail को क्रिएट कर पाओगे। सो यहाँ पे मैंने Pixellab को ओपन कर लिया। अब यहाँ पे अपन my project पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे PLP file को add करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो न्यू वन करके मैंने एक PLP file को क्रिएट किया है, उस पर सिंपली टैप करेंगे और यहाँ पे जो अपना PLP file है वो इजीली यहाँ पे ऐड हो जाएगा, जो कि आप लोग देख सकते हो। इसमें क्या कर सकते हो आप सभी चीज़ों को इजीली यहाँ पे कस्टमाइज कर पाओगे। जैसे यहाँ पे आप लेयर में आओगे तो आप देख पाओगे जो भी चीज़ें इस thumbnail में ऐड हैं उन सभी को आप इजीली यहाँ पे कस्टमाइज कर पाओगे। चाहे यहाँ पे वो टेक्स्ट हो, चाहे यहाँ पे वो शेप हो, YouTube का लोगो हो, या फिर जो भी चीज़ें हैं जो thumbnail में ऐड हैं उन सभी को आप यहाँ पे एडिट कर पाओगे, कस्टमाइज कर पाओगे, अपने हिसाब से सेट कर पाओगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो जो फॉन्ट वगैरह ऐड है उसको भी आपको फाइंड करने की जरूरत नहीं है, कुछ डिजाइन वगैरह ऐड करने की जरूरत नहीं है, सारा कुछ यहाँ पे ऐड है। आपको सिंपली यहाँ पे इसको एडिट करना है। तो आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पे स्टूडेंट्स लिखा हुआ है इसको आपको यहाँ पे पेंसिल पर क्लिक करना है, then simply आपको पेंसिल पर अगेन क्लिक करना है।
अब यहाँ पे आप इसको एडिट कर पाओगे अपने हिसाब से, जो भी आप यहाँ पे टेक्स्ट ऐड करना चाहते हो उसको ऐड कर पाओगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं इसको डिलीट करता हूँ और यहाँ पे कंप्यूटर को टाइप कर लेता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने कंप्यूटर को टाइप किया, अब यहाँ पे अपन ओके करेंगे, ओके करेंगे, then यहाँ पे बैक करेंगे, आप देख पाओगे स्टूडेंट्स की जगह यहाँ पे कंप्यूटर ऐड हो चुका है। तो इस तरीके से आप सभी चीज़ों को यहाँ पे कस्टमाइज कर पाओगे। यहाँ पे आप मेरी फोटो वगैरह को यहाँ से डिलीट कर पाओगे और अपनी फोटो को यहाँ पे ऐड कर पाओगे, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो ओवरऑल सारी चीज़ें यहाँ पे आप कस्टमाइज कर पाओगे, एडिट कर पाओगे। ये है PLP file, ये भी आपको मिलेगा। इसके लिए आपको वीडियो को एंड तक वॉच करना है। वीडियो में आगे आपको बताऊंगा कैसे आपको PLP file मिलेगा। फिलहाल आपको जो मटेरियल है उसके बारे में बता देता हूं कैसे आपको thumbnail को क्रिएट करना है। सो यहाँ पे इसको अपन सिंपली कट करेंगे। कट करने के बाद अगेन से यहाँ पे Pixellab application को ओपन करेंगे और सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हो कैंसिल करेंगे। अब अपना Pixellab यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो आपको कैसे thumbnail को क्रिएट करना है, देखिए यहाँ पे आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इमेज साइज पे आना है। अब यहाँ पे कस्टम पर क्लिक करके YouTube thumbnail को सिलेक्ट करना है और सिंपली ओके कर देना है। तो आपके जो thumbnail का साइज होगा वो यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे जो टेक्स्ट आपको मिल रहा है उसको आपको सबसे पहले डिलीट कर लेना है। डिलीट करने के बाद अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे थ्री डॉट पर अगेन आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे यूज इमेज फ्रॉम गैलरी पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, मैंने आपके लिए इस thumbnail का जो बैकग्राउंड है उसको पहले से क्रिएट करके रखा है और इसको मैंने अपने Telegram Channel पे अपलोड कर दिया है, तो वहां से आप इजीली डाउनलोड कर पाओगे। इसीलिए बोल रहा हूं टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाओ जाके ज्वाइन करो, सब्सक्राइब करो, क्योंकि thumbnail का मटेरियल प्लस PLP file आपको मेरे Telegram Channel पे मिल जाएगा। तो वहां से ज्वाइन कर लो और सभी मटेरियल को डाउनलोड कर लो। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जो यहाँ पे बैकग्राउंड है उसको सबसे पहले आपको ऐड कर लेना है। यहाँ पे आपका जो बैकग्राउंड है वो आ जाएगा, सिंपली आपको डन करना है। तो आपका जो बैकग्राउंड है वो इजीली यहाँ पे ऐड हो जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे आपको कोई भी यहाँ पे एडिटिंग करने की जरूरत नहीं है, सीधा आपको यहाँ पे बना बनाया thumbnail मिल चुका है। बस यहाँ पे डिफरेंस इतना है कि कुछ भी चीज को आप यहाँ पे एडिट नहीं कर पाओगे, अपने हिसाब से कस्टमाइज नहीं कर पाओगे, जो इसमें पहले से है उसी को आप यूज कर पाओगे। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका जो thumbnail है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। इसके लिए आपको सिंपली प्लस पर क्लिक करना है। प्लस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपकी सारी इमेज खुल के आ जाएंगी। तो आपको अपना एक इमेज PNG यहाँ पे ऐड कर लेना है। जैसे यहाँ पे मैंने इसको ऐड किया, अब सिंपली यहाँ पे अपन डन करेंगे। डन करने के बाद इसको यहाँ पे मैं फुल स्क्रीन में सेट कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने सेट कर लिया तो अपना इमेज यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इजीली thumbnail को क्रिएट कर पाओगे बहुत ही आसानी से और एक से दो मिनट के अंदर। अब यहाँ पे आपने इमेज को ऐड कर लिया, उसके बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा और एडिट करना है। स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको सिंपली शैडो पर क्लिक करना है। अब इसको यहाँ पे आपको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो ब्लर रेडियस है इसको आपको सिंपली पाँच पर ऐड कर लेना है, पाँच पर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको येलो कलर को ऐड करना है। अब येलो कलर को ऐड करने के बाद जो ऑफसेट एक्स है उसको आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे इंक्रीज कर लेना है। सो आपका जो इफेक्ट है वो भी यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अब आपका जो इमेज है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको प्लस पे फिर से क्लिक करना है और उसके बाद फ्रॉम गैलरी पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको ये दूसरा वाला इमेज ऐड करना है। इसको भी मैंने टेलीग्राम पे अपलोड कर दिया है, तो वहां से आप डाउनलोड कर लेना। अब इसको आपको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद आपका जो इमेज है वो यहाँ पे आ जाएगा। आप सिंपली यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे और इसको भी यहाँ पे फुल स्क्रीन में अपन सेट करेंगे कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पे कुछ इजीली आपका जो thumbnail है वो क्रिएट हो जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इस तरीके से आप आसानी से दो मिनट के अंदर अपने thumbnail को क्रिएट कर पाओगे। अब यहाँ पे आपको सिंपली सेव पर क्लिक करना है और यहाँ से सेव एज इमेज पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे कस्टम पर क्लिक करके अल्ट्रा क्वालिटी आपको सिलेक्ट करना है। अब सिंपली सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देना है, तो आपका जो thumbnail है वो फुल एचडी में आपके फोन में सेव हो जाएगा और इसको आप अपनी किसी भी वीडियो में यूज कर पाओगे। तो ये तो हुआ पहला तरीका जिससे आप thumbnail को क्रिएट कर पाओगे। अब बात आती है thumbnail का PLP फाइल आपको कैसे मिलेगा। तो आपको जो thumbnail का PLP फाइल है और इस thumbnail का जो मटेरियल है वो आपको मेरे Telegram Channel पे मिल जाएगा। उसके लिए आपको इस वीडियो पर 50 लाइक को कंप्लीट कराना पड़ेगा। जैसे इस वीडियो पे 50 लाइक कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं इस वाले thumbnail का जो PLP फाइल है उसको अपने Telegram Channel पे अपलोड कर दूंगा। फिलहाल आपको ये बैकग्राउंड मिल जाएगा, तो इसको आप यूज कर सकते हो। जैसे ही इस पे 50 लाइक कंप्लीट होंगे आपको PLP फाइल भी मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से चैनल को जाओ, ज्वाइन करो, सब्सक्राइब करो और मटेरियल को डाउनलोड करो और अपनी thumbnail में यूज करो। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि इस पे 50 लाइक कंप्लीट हो सकें। उसके बाद आपको इस thumbnail का PLP फाइल भी मिल जाएगा। मैं होप करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। चैनल पे नए हो, आगे भी वीडियो देखना पसंद करते हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो यार इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।